नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अप्पू और Khushi gardening यूट्यूब चैनल में आप सभी को स्वागत है। दोस्तों, आज हम जानेंगे सबसे आसान तरीके से नींबू के पौधे को गमले में कैसे ग्रो कर सकते हैं। नींबू का पौधा एक बहुत ही फायदेमंद मेडिसिन प्लांट है। नींबू में विटामिन सी का मात्रा बहुत ज़्यादा पाया जाता है, इसीलिए इसे खाना बनाने में, सैलाड में, अचार में, गर्म पानी में भी मिला के इसका रस पिया जाता है। आइए जान लेते हैं कैसे हम इसकी मिट्टी तैयार करेंगे। स्टेप वन, वन पार्ट आप ले लीजिए गार्डन सॉइल। आप कोई भी सॉइल ले सकते हैं। इसके साथ आप लीजिए वन पार्ट रिवर सैंड, जिसे हम हॉर्टिकल्चर सैंड भी कहते हैं और सिल्वर सैंड भी कहा जाता है। ये नदी के सफेद रेत आप ले लीजिए एक पार्ट। उसके साथ आप मिलाइए कोकोपीट। कोकोपीट लीजिए आप हाफ पार्ट। अगर आपके पास कोकोपीट नहीं है तो आप लकड़ी का गुणा यानी वुडन पाउडर से भी काम चला सकते हैं। और कंपोस्ट ले लीजिए डेढ़ हिस्सा। उसके साथ आप मिलाइए हॉर्न मिल तीन चम्मच, पोटास एक चम्मच, बोन मिल एक चम्मच और नीम केक पाउडर एक चम्मच। अब हम सब कुछ मिला लेंगे। स्टेप टू, अब हम पॉट सिलेक्शन करेंगे। आप अपना प्लांट के हिसाब से पॉट सिलेक्शन करें। अगर आपका पौधा बड़ा है तो बड़ा पॉट ले, अगर आपका प्लांट छोटा है तो छोटा पॉट ले। मैंने छोटे पौधे के लिए आठ इंच का पॉट सिलेक्ट कर लिया। आपका पौधा अगर बड़ा हो तो आप दस इंच का पॉट भी ले सकते हैं। Step three, plant selection. Nursery से या दुकान से आप जब भी पौधा खरीदे, आप कुछ विषय का ध्यान जरूर रखें। सबसे पहले आप देखें पौधे के नीचे का हिस्सा थोड़ा मजबूत और मोटा हो, ऐसा देख के पौधा आप लीजिए, एकदम कच्चा ना हो। नर्सरी या दुकान में बीज से निकला हुआ पौधा आपको दे सकता है। इसमें फल आने में सात से आठ साल लग जाएगा। ऐसे पौधे आप कभी भी ना लें। इसे आप पहचानेंगे कैसे? ये कलम किया हुआ पौधा है, जिसे ग्राफ्टेड पौधा भी कहा जाता है। देखिए इसमें फल लगा हुआ है और भी चारों तरफ से फल लगा हुआ है। जब भी आप नींबू के पौधे खरीदे, जरूर फल या फूल देख के ही खरीदे। कलम या ग्राफ्टिंग बहुत टाइप का होता है, इसके बारे में फिर किसी दूसरे वीडियो में बात करेंगे, नहीं तो ये वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। स्टेप फोर, ड्रेनेज सिस्टम। आठ इंच गमले के नीचे एक होल है और गमले के साइड में एक होल है। ये दो होल ड्रेनेज सिस्टम बनाने के लिए दिया गया है। अगर हम ड्रेनेज सिस्टम गलत करते हैं या ड्रेनेज सिस्टम नहीं करते हैं तो गमले में हमारे पौधे नहीं बचेगा। अब देखिए कैसे हम ड्रेनेज सिस्टम को बनाते हैं। ये जो आप मेरे हाथ में देख रहे हैं, ये पॉट का एक टूटा हुआ टुकड़ा है। इसका एक तरफ नीचा है और दूसरी तरफ ऊंचा है। ये भी एक तरफ नीचा और दूसरी तरफ ऊंचा है। इसे हम ऐसे रखेंगे और दूसरा टुकड़ा को हम ऐसे रखेंगे। फिर स्टोन चिप से हम एक लेयर बना देंगे। अगर आपके पास स्टोन चिप नहीं है तो आप बालू चाला हुआ पत्थर या ईंटा का छोटा-छोटा टुकड़ा से भी काम चला सकते हैं। मिट्टी हमारे ड्रेनेज सिस्टम को खराब ना कर दे, इसीलिए बिल्डिंग बनाने वाला बालू से एक लेयर बना देंगे। अब हमारे ड्रेनेज सिस्टम से आराम से एक्सेस पानी निकल जाएगा। स्टेप फाइव, मिट्टी को हमने तैयार कर लिया था। अब इसे हम गमले में डालेंगे। पहले हम दो बार डालेंगे, फिर उसके बाद हाथ से धीरे-धीरे मिट्टी को दाब देंगे ताकि अंदर हवा ना रह जाए। अंदर अगर हवा रह जाता है तो पानी डालते ही वहाँ से फंगस की शुरुआत हो जाएगा। फंगस हमारे रूट में फैल के हमारे प्लांट को खराब कर देगा। अब हम प्लांट को निकालेंगे प्लास्टिक से, कैंची के मदद से। प्लांट को हमेशा गमलों के बीचों बीच रखें और सीधा भी। प्लांट को कभी भी टेढ़ा मेढ़ा ना लगाएँ। अब हम साइड से मिट्टी को डालेंगे और उंगली से मिट्टी को धीरे धीरे दाबते रहेंगे। अब हमारा मिट्टी डालना कंप्लीट हो गया। गमले के ऊपर से डेढ़ इंच जगह छोड़ दे पानी के लिए, उसमें मिट्टी ना डाले। हमारा प्लांट लग गया है, अब हम इसमें पानी डालेंगे। स्टेप सिक्स, पौधे लगाने के बाद कितना पानी देना है। प्लांट लगाने के बाद गमले को पूरा पानी से भर दे। पानी तब तक डाले जब तक ना आपके गमले के नीचे से यानी ड्रेनेज सिस्टम से एक्सेस पानी मतलब एक्स्ट्रा पानी निकल ना जाए। स्टेप सेवन, वाटरिंग। रोज इसमें कितना पानी डालना है ये जानना बहुत जरूरी है। मिट्टी तैयार करते वक्त हमने इसमें कोकोपीट डाला था, इसीलिए पानी का अभाव से हमारे प्लांट नहीं मरेगा। लेकिन ऊपर का मिट्टी सूखने के बाद ही दोबारा आपको पानी देना होगा। मिट्टी जब गीला रहे तब उसमें पानी ना डालें, नहीं तो हमारा प्लांट मर जाएगा। कोकोपीट मॉइस्चर को मेंटेन करता रहेगा। परिस्थिति के अनुसार से ही आप इसमें पानी डालें। प्लांट में पानी डालना आपको कोई नहीं सिखा सकता, इसे आपको ही समझना होगा और उसी हिसाब से आपको पानी देना होगा। यानी ऊपर की मिट्टी सूखने के बाद ही आप दोबारा पानी डालें। स्टेप एट, लाइट। अब हम बात करते हैं इसे कितना लाइट में रखना है। कोई भी फल का पौधा बहुत ही एनर्जेटिक होना चाहिए, मतलब उसे बहुत ज़्यादा एनर्जी मिलना चाहिए, तभी उसमें फल आएगा। इसीलिए नींबू के पौधे को आप फुल सनलाइट में रखें। अगर आपको फुल सनलाइट वाला जगह नहीं मिलता है तो आपको कम से कम चार से पाँच घंटे की धूप आता हो ऐसा जगह में आपको प्लांट रखना है, तभी आपके प्लांट में फूल और फल आएगा। स्टेप नाइन, फर्टिलाइजर। अब बात करते हैं इसके फर्टिलाइजर के बारे में, यानी खाद के बारे में। फरवरी से जून तक इसे तीन चम्मच मास्टर केक पाउडर, एक चम्मच बोन मिल और एक चम्मच पोटास, उसके साथ आप एक मुट्ठी कोई भी कंपोस्ट दे सकते हैं। जुलाई से लेके अक्टूबर तक आप तीन चम्मच हॉर्न मिल ले, एक चम्मच बोन मिल ले और एक चम्मच पोटास ले, उसके साथ आप एक मुट्ठी कोई भी कंपोस्ट मिला के डाल सकते हैं। नवंबर, दिसंबर, जनवरी, इसमें आप कोई खाद ना डालें। इस टाइम ये रेस्टिंग पीरियड में रहता है, यानी डॉर्मेंसी में चला जाता है। आप दोबारा इसे खाद फिर फरवरी में दे सकते हैं। जितना तक हो सके आप इसमें ऑर्गेनिक खाद ही डालें। स्टेप टेन, अब हम बात करते हैं इसके कीड़े मकोड़े के बारे में। जब प्लांट में फूल आ जाएगा हम इसे कोई भी फंगिसाइड से स्प्रे करेंगे। कैसे करेंगे? एक लीटर पानी में हम कोई भी फंगिसाइड ले लेंगे, उसे अच्छे से घोल लेंगे, फिर उसे हम पूरा अपने पौधे में यानी पूरा प्लांट में हम अच्छे से स्प्रे करेंगे। साथ ही साथ फूलों में भी हम स्प्रे करेंगे। इससे हमारे प्लांट के स्त्री फूल नहीं झड़ेंगे। जब फूलों में फंगस लगेगा ही नहीं तो स्त्री फूलों का झड़ने का भी कोई डर नहीं रहेगा। इसके कीड़े मकोड़े के बारे में अब हम बात करते हैं। इसमें बहुत सारे कीड़े लगते हैं और इसमें बहुत सारे डिजीज भी होता है। इसके लिए हमें एक दूसरा वीडियो बनाना होगा, नहीं तो ये वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। अभी आपको जो करना है वो है डायमेथोएट थर्टी ईसी। इसी कॉम्पोजिशन का कोई भी दवाई आप ले सकते हैं, आपको बाजार में मिल जाएगा, जैसे टापगौर, रोगौर, रोगौर प्लस, कोई भी। इससे आप 1.5 पॉइंट फाइव एम एल यानी डेढ़ एम एल एक लीटर पानी में डालें और अच्छे से घोल लें और शाम के टाइम प्लांट में स्प्रे करें। हर पंद्रह दिन के बाद आप इसे स्प्रे करें, पौधे में कोई भी कीड़ा मकोड़ा नहीं लगेगा। कभी भी सुबह में इसे स्प्रे ना करें। सुबह हमारे गार्डन में मधुमक्खी, तितलियों का आना जाना रहता है, ये हम गार्डनर का दोस्त है। और शाम के टाइम जो कीड़े मकोड़ा आता है वो हमारे पौधे के दुश्मन है। डायमेथोएट थर्टी ईसी अगर आप आपके पौधे में देते हैं और साथ में आपका पूरा गार्डन में जितने पौधे हैं सब में देते हैं तो आपके पूरे गार्डन में कभी कीड़ा मकोड़ा लगेगा ही नहीं। और कीड़ा मकोड़ा अगर नहीं लगता है तो अलग से आपको कोई ट्रीटमेंट भी नहीं करना होगा। दोस्तों, और भी कोई आपको जानकारी चाहिए तो आप मुझे कमेंट में पूछ सकते हैं, मैं जवाब दे दूंगा, या फिर मेरा व्हाट्सअप नंबर है, व्हाट्सअप नंबर में भी आप पूछ सकते हैं, मैं आपको जवाब दे दूंगा। और दोस्तों, अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक ज़रूर कर देना और दोस्तों के साथ शेयर करना। अगर आप मेरे चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। मिलते हैं किसी और एक इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। नमस्कार।